तो रूस का हमला यूक्रेन में अब भी जारी है कीव की रक्षा के लिए इर्पिन में रूस और यूक्रेन की सेना आमने सामने है इर्पिन को कीव की दिवार माना जाता है इसलिए रूस की कोशिश ये है कि इस दिवार को जल से जल गिराय जाए इर्पिन में युद के मेदान से देखिया मैं समवाता गौरत सावन की ये साहसिक रिपोर्ट राजभानी कीव पर कबजे के अभिजान के बीच ये शहर इर्पिन वो दीवार है जो रूस की सेना तो अब तक रोप रही है यही वज़ा है रूस की सेना ने इर्पिन पर बड़े हमले की तैयारी तेज कर दी है यही वज़ा है कि इर्पिन पर कबजा नहीं होगा तब तक कीव पर कबजा करना मुश्किल है यही वज़ा है कि इर्पिन में यूकरेन और रूस की सेना आमने सामने है इर्पिन और बूचा बहुत ही महत्वपूर्ण शहर है क्यों ये महत्वपूर्ण है क्योंकि इर्पिन और बूचा द्वार है कीव का और इसलिए इर्पिन और बूचा की रक्षा कीव की रक्षा के लिए बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है और इसलिए यहां पर जबरदस लड़ाई पिछले 36 दिनों से चली है केवल इस्तानबुल में बाचीच से पहले रूस ने कहा कि वो कीव और चर्नी हाइव दो शहरों को निशाना नहीं बनाएगा और उसके बाद रूस की सेना कुछ यहां से पीछे हटी है और इसलिए यूकरियन की सेना धीरे धीरे यहां आगे बढ़ रही है इस इलाके को फिर अपने कबजे में कर रही है इसको अपने कबजे में करना इसलिए जरूरी है ताकि कीव की रक्षा की जा सके यहां कुछ आवाज अभी भी सुनाई दे रही है, कुछ तरहां के विस्फोट हो रहे हैं, लेकिन अभी यह साफ नहीं है कि यह जो विस्फोट हमको सुनाई दे रहे हैं, यह वो बारूदी सुरंगे या अंटी टैंक माइन्स हैं, या अंटी परसनल माइन्स हैं, जिनको नि कि ये केवल री ग्रूप कर रहे हैं थोड़ा पीछ अटके हटें नहीं है। इर्पिन के अलाके में इस समय यूकरिन की सेना तेजी से आगे बढ़ रही है। एक जंडा लगा के वो बता रहे हैं कि अब यहाँ पर बारूदी सुरंग यानि अंटी परसनल माइन्स या अंटी टैंक माइन्स नहीं है। यह बिलकुल फ्रंट लाइन है इर्पिन के उस इलाके में जहां रूस की सेना और यूकरिन की सेना कुछ घंतों पहले तक उनमें मुटभेड चल रही थी। लेकिन अभी रूस की सेना पीछे हटी है यूकरिन की सेना उन्हें पीछे हटाने में सफल हुई है। यह सफेद जंडा लगाए जो गाड़ी आ रही है यह इशारा यह है कि या इसमें सिविलिन हैं या पत्रकार हैं या एड वरकर्स हैं वो चाहते हैं कि उनको निशाना दोनों ही तरफ से न बनाया जाए। यह कुछ सिविलिन लोग हैं।